Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. अगर आपके भी कम उम्र में बाल सफ़ेद हो रहे हैं, दो चार दस बाल सफ़ेद हैं, तो आज आपके साथ एक ऐसा नुस्खा शेयर करूंगी जिससे आपके जो बाल काले हैं वो काले ही बने रहेंगे और जो बाल सफ़ेद हैं उस पर बहुत अच्छा गहरा रंग आएगा। और इस नुस्खे को अगर आप रेगुलर करते हैं तो आप बहुत लंबी एज तक डाई या फिर मार्केट के कलर लगाने से बच सकते हैं। तो आप एक लीजिए लोहे का बर्तन और उसमें डालिए एक गिलास पानी। लोहे का बर्तन ज़रूर लीजिएगा क्योंकि हम अपने काले बालों को काला रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा लोहे के बर्तन से हमें फ़ायदा मिलता है, चीज़ें रिएक्ट अच्छा करती हैं। दो चम्मच मैंने ली है इसमें चाय पत्ती और इसको अब हमें उबलने देना है। चाय पत्ती बेसिकली निकोटिनिक एसिड से रिच होती है और जब आप अपने काले बालों को काला ही रखना चाहते हैं तो ये बहुत बढ़िया काम करती है। और आज के जो मैं ये नुस्खा आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये उन सभी लोगों के लिए भी हैं जिनके बाल या तो सफ़ेद नहीं हैं या फिर बहुत कम सफ़ेद हैं। साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ पाँच से छः रीठा। रीठा यानी सोप नट। जब आप, मैं एक्चुअली मेहंदी बना रही हूँ तो जब भी आप कोई भी हेयर पैक के मेहंदी लगाते हैं तो बोला जाता है सोप ना लगाएं या शैम्पू ना करें, तो उसके लिए रीठा ज़रूर डालिए। साथ में मैंने डाला है थोड़ा सा इसमें आंवला और शिकाकाई। ये तीनों चीज़ें आपको ड्राई फॉर्म में लेनी है और आपको ये इजीली किसी भी जनरल स्टोर से मिल जाएंगी। ड्राई फॉर्म में इसलिए मैंने प्रेफर की हैं क्योंकि पानी में अगर हम पाउडर्स को घोलते हैं ना तो वो स्ट्रेन होने के बाद भी पाउडर रह जाता है, लेकिन ड्राई फॉर्म में एक तो हमें प्योर मिलता है और दूसरा स्ट्रेन होने पर अच्छे से स्ट्रेन होता है, सिर्फ हमारे पास पानी निकल कर आता है और ये चीज़ों का असर भी बहुत अच्छा मिलता है पानी में उबालने से। तो जब आपको लगे कि ये अच्छे से पानी में उबल गया है, पाँच से छः मिनट तक आप एटलीस्ट इसको ज़रूर उबालिएगा। उसके बाद आप इसको रूम टेम्परेचर पे ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए, इसी तरह लोहे के बर्तन में ही। और जब आपको लगे कि थोड़ा सा रूम टेम्परेचर पे आ गया है तब आप इसको स्ट्रेन करके अलग कर सकते हैं। इन तीनों चीज़ों का अगर आप पानी इस तरह उबाल कर बच्चों के सिर पे भी बालों को रिंस करते हैं तो उनके बाल भी बहुत लंबे समय तक काले ही बने रहते हैं। तो चलिए ये हो गया, अब इसको छोड़ते हैं, रूम टेम्परेचर पे आने देते हैं। उसके बाद मैंने इस पानी को स्ट्रेन कर लिया और वापस से लोहे के बर्तन को खाली कर लिया। अब मैं दोबारा से इसमें हिना ऐड करूंगी। हिना आप कोई भी ले सकते हो, हरी मेहंदी लेनी है कोई भी ब्रांड की आप हरी मेहंदी ले लीजिए अपने बालों की लेंथ के हिसाब से। मैंने दो से तीन करछी लिए हैं। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे आधा सैशे कॉफ़ी। ये आप तब लग करेंगे जब आपके बाल दो चार दस बीस बाल सफ़ेद आपके हुए हैं। तो आधा सैशे हमने इसमें बड़े वाला जो सैशे है आधा सैशे डाल दिया है और अगर स्पून का मेजरमेंट लेंगे तो दो से तीन चम्मच हमने कॉफ़ी ऐड किया है। साथ में मैं इसमें ऐड करूंगी शिकाकाई पाउडर। शिकाकाई पाउडर बालों को हेल्थ देता है, बालों को लस्टर और शाइन देता है। और साथ में डालेंगे आंवला पाउडर। आंवला पाउडर आपके सफ़ेद हो रहे बालों को काला करेगा।
धीरे धीरे जड़ों से काला करेगा अगर आपको प्रीमेच्योर ग्रेइंग का प्रॉब्लम हो रहा है। अगर आप बहुत कम उम्र में सफ़ेद बालों से परेशान हैं तो आप अपनी डाइट में भी आंवला को खाना शुरू कीजिए। अब जो हमने पानी तैयार किया है उस पानी से हम अपनी हिना को घोल लेंगे। अच्छे से इसको घोलेंगे, कंसिस्टेंसी उतनी आप बना लीजिए जितना आपको लगाने के लिए परफेक्ट हो। बहुत ज़्यादा ड्राई, बहुत ज़्यादा थिक आप नहीं घोलेंगे। और जब आपको लगे कि हिना अच्छे से घुल गया है तो इसको पूरी रात के लिए आपको छोड़ना है, मतलब 8 से 10 घंटे के लिए आप ज़रूर मेहंदी को छोड़िए, जिससे कि ये अपना कलर रिलीज़ करे और लोहे के बर्तन में कलर बहुत अच्छे से रिलीज़ होता भी है। अब 8 से 10 घंटे जब आप इसको छोड़ देंगे तो अगली सुबह आप देखेंगे इसका कलर चेंज हो चुका होगा। हाँ, एक और चीज़, जो हमारा ये मिक्सचर था, इस मिक्सचर में से रीठा के जो बीज हैं उनको निकालकर आप इसको ग्राइंड करके भी अपने बालों पे पेस्ट लगा सकते हैं। अगली सुबह हिना का कलर कुछ इस तरह से ऊपर का लेयर बना है। अब मैं आपको स्पून से इसको टर्न करके दिखाती हूँ। अंदर से ये बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा काली नहीं हुई है। जो भी रिएक्शन था आंवला का और लोहे के बर्तन का वो सिर्फ ऊपर की लेयर पे आया है। तो चलो इसको पूरी तरह से डार्केस्ट ब्राउन करते हैं। जो हमारा कॉफ़ी का सैशे बच गया था वो वापस से मैंने पूरा इसमें अब और डाल दिया, यानी आप ये समझ सकते हो 2 चम्मच भर के आपको सुबह कॉफ़ी फिर से इसमें ऐड करना है और उसके बाद आपको इसको 2 घंटे छोड़ना है। अच्छे से आप मिक्स कीजिए और 2 घंटे इसको छोड़ दीजिए। 2 घंटे के बाद आप इसका कलर में सडन डिफरेंस देखेंगे। और बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि हम कॉफ़ी को सुबह डालकर 2 घंटे छोड़ने से क्या फ़ायदा मिलता है। कॉफ़ी एक्चुअली रॉ फॉर्म में इस तरह रिएक्ट करती है, जितना कलर हिना ने देना था उतना दिया, उसके बाद कॉफ़ी ने रिएक्ट किया, देखो कितना अच्छा डार्क कलर हो गया। बालों पे लगाइए 2 घंटे, हर हफ्ते लगाइए, आपके सफ़ेद बालों में बहुत प्यारा नेचुरल टिंट आएगा और जो आपके बाल काले हैं वो काले ही बने रहेंगे। मैं फिर बता रही हूँ, ये नुस्खा सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनको कम उम्र में बाल सफ़ेद हो रही हैं, जिनको प्रीमेच्योर ग्रेइंग का प्रॉब्लम हो रहा है, जो डाई या कलर नहीं लगाना चाहते, जिनके कुछ बाल 10-15 बाल सफ़ेद हुए हैं, उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। तो चलिए, वीडियो कैसा लगा है ज़रूर बताइएगा और लाइक एंड शेयर करते हुए जाइएगा। फिर मिलती हूँ, बाय बाय।